देखिए एक नई फिजिकल क्वांटिटी है इम्पल्स। क्या होता है? अगर किसी भी बॉडी पे कोई फोर्स बहुत शॉर्ट इंटरवल ऑफ टाइम के लिए लगाया जाए तो फोर्स और टाइम की प्रोडक्ट को हम क्या कहते हैं? इम्पल्स कहते हैं। तो लिखिए, if a force is applied on a body, impulse का डेफिनेशन लिखिए, if a force is applied on a body for a short interval of time, for a short interval of time, then the product of the force, then the product of the force and the time is known as ImpulseOfForce, is known as ImpulseOfForce. क्या मतलब हुआ? मतलब तो क्लियर हुआ कि इम्पल्स इज इक्वल टू होता है impulse force into time interval, इसके बीच का प्रोडक्ट, इसको इम्पल्स कहते हैं। अगर मैं यूनिट की बात करूं तो न्यूटन इंटू सेकेंड, ठीक है। अब जरा थोड़ा सा इसको थोड़ा बढ़ाते हैं। F बराबर एम ए होता है, कोई दिक्कत? अच्छा, एम ए क्या होता है? Rate of change of velocity. Definition सही याद रखा करिए, rate of change of velocity मतलब ए को लिख सकते हैं delta V upon delta T, delta V upon V upon T नहीं, change in velocity into delta T, delta T delta T cancel हो गया, M into delta V, M delta V मतलब फाइनल वेलोसिटी माइनस, यानी final velocity minus initial velocity. जब ब्रैकेट खोलेंगे तो M V minus M U, इसे पहचानते हैं आप? ये कौन सी क्वांटिटी दे रहा है? मास इंटू वेलोसिटी, नहीं मालूम। मास इंटू वेलोसिटी क्वांटिटी एक नहीं मिलती है, उसे हम मोमेंटम कहते हैं। तो मास इंटू वेलोसिटी मोमेंटम हुआ। दो वेलोसिटी है ना, यू होती है इनिशियल वेलोसिटी और वी होती है, तो ये है final momentum minus initial momentum, यानी चेंज इन मोमेंटम। क्या प्रूफ करके आप लाए कि इम्पल्स जिसको कि हमने फोर्स इंटू डेल्टा टी कहा है वो चेंज इन मोमेंटम के बराबर भी होता है, ठीक है। लिखिए फिर एक बात बढ़िया बताई जाए, नोट कर लिया, नोट हो गया। अब देखो यार ध्यान से, इसके कुछ एप्लीकेशंस हैं। क्या प्रूफ आपने किया?
इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं इम्पल्स के, कि जैसे इसको बताने के पहले समझाते हैं। मान लिया एक बॉलर है, एक, एक क्रिकेटर है, बॉल आ रही है ऊपर से और उसको बॉल को कैच कर रहा है, ठीक। मैं मान लेता हूँ कि अगर बॉल का मास मान ले वन के जी, ठीक है, और बॉल ऊपर से गिर रही है, उसकी कुछ वेलोसिटी होगी। मैं मान लेता हूँ कि जो वेलोसिटी वो आ रही है वो टेन मीटर पर सेकेंड की रफ्तार से गिर रही है, ठीक। मैं कुछ समझाना चाहता हूँ, उसके बाद बताएंगे क्या हम कह रहे हैं। अब बॉल उसके हाथ में गिर गई, तो हाथ में गिरी और बॉल रुक गई, तो फाइनल वेलोसिटी कितनी हो गई, तो मोमेंटम में कितना चेंज हुआ, तो इनिशियल मोमेंटम कितना था एम यू, और फाइनल कितना हो गया एम वी, यानी कि one into ten minus zero, यानी मोमेंटम कितना चेंज हुआ है टेन। अब आप कहेंगे आप उल्टा लिख रहे हैं, फाइनल माइनस इनिशियल करिए, उससे कोई दिक्कत नहीं है, केवल हम चेंज बताना चाहते हैं कितना हुआ है। अच्छा, जब बॉल उसके हाथ में गिरी होगी तो बॉल के गिरने और रुकने में कुछ समय लगा होगा ना, ठीक है। मैं मान लेता हूं कि t बराबर वन सेकेंड, यानी एक सेकेंड में बॉल रुक गई, तो हम जानते हैं बॉल ने उसके हाथ पे अगर फोर्स F लगाया हो और F into T बराबर किसके होता है, मोमेंटम के चेंज के, ये बताया ना हमने। और मोमेंटम में चेंज कितना हुआ है दस का, और F into T कितना आपने लिया है वन सेकेंड, तो उसके हाथ में कितना फोर्स लगेगा टेन न्यूटन का। बात समझ में आई। अब अगर बॉल गिरी और गिरी तो थोड़ा सा उसने हाथ को ऐसे किया, पीछे किया, यानी बॉल के गिरने और रुकने में थोड़ा टाइम उसने क्या किया, बढ़ा दिया, ठीक है। यानी कि अगर दूसरा केस ले लें कि उसने टाइम पाँच सेकंड कर दिया, तो क्या ये वैल्यू चेंज हो जाएगी? बॉल जब गिर रही थी दस मीटर पर सेकंड से, तो वो देख लेगी अच्छा हाथ पीछे कर रहे हो, हम रफ्तार किए दे रहे हैं पाँच, ऐसा करेगी क्या? यानी ये तो यही रहेगा ना, लेकिन उसने बढ़ा क्या दिया है फाइव, तो फाइव इंटू एफ बराबर कितना टेन, तो एफ कितना लगेगा टू न्यूटन। क्या फायदा हुआ कि बॉल के गिरने और रुकने में टाइम बढ़ा दिया उसने, तो उसके हाथ पर फोर्स कम लगता है। तो इसी का प्रैक्टिकल वो होता है कि खिलाड़ी जब जो कैच लेता है वो बॉल के गिरने पर अपने हाथ को पीछे क्यों कर लेता है? पीछे मतलब दो तरीके से पीछे करता है। जैसे एक बार कॉलेज में बिहार में हम थे तो वहाँ पर टीचर वर्सेस स्टूडेंट हुआ मैच, तो हम भी चूँकि भाई अब टीचर हैं तो क्रिकेटर हैं, भले ही नहीं खेलना आता, तो हमको हम हमारे क्रिकेट के बारे में सबको मालूम था कितने अच्छे क्रिकेटर हैं, तो हमें बाउंड्री पे लगाया गया, खड़े हो जाओ, लास्ट में खड़े हो गए भाई। अब एक बॉल आ रही थी तो हमने ऐसे कैच लिया। अब जब बॉल गिरने वाली थी तो मेरे दिमाग में लगा कि अगर बॉल उंगली पे गिर गई तो क्या हो जाएगा, चोट लग जाएगी, तो हमने हाथ ऐसे कर लिया।
बॉल जब गिर रही थी तो सब चिल्लाए AP sir, AP sir catch, AP sir catch, AP sir catch ले रहे थे, लेकिन अल्टीमेटली ऐसे कर लिया तो बॉल नीचे गिर गई। तो वो उतना पीछे नहीं करना है हाथ को कि बिल्कुल पीछे ही कर लेना है, ठीक है। तो ये कभी-कभी एग्जाम्पल पूछा जाता है। एग्जाम्पल इसमें है कि क्रिकेटर जब है, जब बॉल उसके हाथ में गिरती है तो अपने हाथ को पीछे क्यों कर लेता है, ठीक है। तो थोड़ा सा कहानी लिख लीजिएगा एक नोट करके, इसी में एक नोट लिखिए कि the cricketer moves his hand backward while catching the ball. The cricketer moves his hands backward while catching the ball, ठीक है। और उसके आगे तो वाई, वाई लिख कर क्वेश्चन मार्क लगा दीजिएगा। अपने आप लिख लेंगे ना कि जब बॉल गिरती है तो बॉल के गिरने और रुकने के बीच का टाइम इंटरवल बढ़ा देता है, जिससे उसके हाथ पर फोर्स कम लगता है, ठीक है। अब जरा समझिएगा, मान लिया दूसरा एक एग्जाम्पल लेते हैं। मान लिया एक आदमी साठ किलो का है, ये हमारा वेट है इसलिए हमने साठ एक एग्जाम्पल लिया। एक आदमी साठ किलो का है और वो ऊपर से गिरा, गिरते वक्त उसकी रफ्तार थी टेन मीटर पर सेकेंड, तो उसका इनिशियल मोमेंटम कितना था? अच्छा, इम्पल्स को कभी-कभी जे से डिनोट किया था कहीं कहीं पर, इम्पल्स का डिनोशन जो है वो जे है, हर बुक में अलग-अलग हो सकता है। तो उसका मोमेंटम कितना था? सिक्सटी इंटू टेन बोले तो छः सौ यूनिट क्या लिखी जाएगी, केजी मीटर पर सेकेंड। अब गिरा और गिर के रुक गया, यानी वी उसका कितना हो गया, जीरो। इनिशियल कितना था तो फाइनल मोमेंटम कितना हो गया, जीरो। तो चेंज कितना हुआ है, चाहे जीरो माइनस छः सौ को हो कि छः सौ माइनस जीरो को हो, तो चेंज छः सौ हुआ ना। और ये चेंज किसके बराबर होता है, change in momentum is equal to impulse of force. एक और डेफिनेशन है ना, यानी कि एफ इंटू डेल्टा टी बराबर कितना हो गया, छः सौ। अब सुनिए ध्यान से, पक्का फ्लोर है, गिरा और रुक गया, गिरा कि रुक गया, तो गिरने और रुकने में कितना टाइम लगा, मान लिया एक सेकंड का लगा, तो कितना फोर्स उसकी बॉडी पे लगा, छह सौ न्यूटन, ठीक। अब अगर ये तो पक्का फ्लोर की बात हो रही है, पक्का फ्लोर, अगर एक कच्चा फ्लोर होता, कच्चा फ्लोर है, ठीक है, कच्चा फ्लोर होता, मान लिया नीचे कच्ची मिट्टी पड़ी हुई है, बालू पड़ी हुई है, तो गिरेगा थोड़ी देर वो नीचे चली जाएगी, तो उसको टाइम कितना लग गया, मान लेते हैं दस सेकेंड रुकने में।
तो ये वैल्यू बदल जाएगी क्या उसकी, कि 60 किलो का 50 किलो का हो जाएगा, ठीक है। ये तो 600 रहेगा ना, लेकिन अंतर क्या आएगा, force into ten is equal to 600। Force कितना लगेगा उसके पास, 60 न्यूटन का। तो इसीलिए अगर कोई व्यक्ति पक्का फ्लोर पे गिरता है और कोई कच्चा पे गिरता है तो कच्चे फ्लोर पे चोट कम लगती है। जैसे जो जंप वगैरह करते हैं, हाई जंप वगैरह करते हैं, तो आगे उसके जहाँ वो गिरता है वहाँ या तो ज़मीन खोद दी जाती है या एक गद्दा मोटा बना दिया जाता है जिससे कि उसको थोड़ा सा जंप वो मिल जाए। तो एक और एग्जाम्पल लिख लीजिएगा, person jumping from height on a pakka floor, person jumping from height on a pakka floor receives more injury, receives more injury than kacha floor, than, than when he jumps on kacha floor. Reason लिख लेंगे। अब दूस-, तीसरा एग्जाम्पल, गाड़ियों में साकर लगा दिए जाते हैं, साकर होते हैं ना गाड़ियों में, क्यों भाई? देखिए गाड़ी का अपना एक कुछ वजन है, गाड़ी की कुछ अपनी रफ्तार है, वजन तो कम है, रफ्तार ज़्यादा होती है, ठीक है। गाड़ी कहीं किसी खांचे में गिरी तो खांचा क्या करेगा, गाड़ी को रोकने का प्रयास करेगा ना, एक सेकंड के लिए रोक ही देगा वो उसको। तो गाड़ी मान लिया 60 किलो की है और उसकी रफ्तार 100 है, तो उसका जो मोमेंटम कितना है, 6000 है, और गाड़ी किसी खांचे में गिर गई, उसने रोक दिया उसको, तो अब एकदम से कहीं नहीं रुकती है। जब वो रुकती है तो साकर क्या करते हैं, साकर अंदर जाते हैं ना, नहीं साकर गाड़ी के रोकने का जो समय है वो बढ़ा देते हैं, ठीक है। तो बढ़ाने से क्या होता है, ये इंजरी उसको जो चोट लगती है, जो जर्क लगता है वो कम लगता है, ठीक है। अब वो एक अलग की बात है कि वो जो उसकी स्प्रिंग होती है उसकी अलग एक प्रॉपर्टी होती है, वो फिर रिबाउंड करती है और वो गाड़ी को थोड़ा ऊपर ले आती है, वो एक अलग प्रॉपर्टी है। लेकिन मेन साकर इसलिए बनाए जाते हैं कि ये जर्क आपके कम लगे। एक और एग्जाम्पल है कि ट्रेन्स देखा होगा, ट्रेन्स का जो पई, जो बोगी होती है उसके ऊ-, पीछे अगर देखो तो इस प्रकार से एक गोल गोल वो बना होता है। तो कभी माने दो बोगी लड़ जाएं तो उसे बफर्स कहते हैं, वो टकरा जाएंगी और उसमें स्प्रिंग लगी होती है, तो एक दूसरे के जर्क के समय को वो बढ़ा देते हैं, ठीक है। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं ImpulseOfForce, एक नई क्वांटिटी है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वांटिटी है, ठीक है। अब लिखिए Newton, next topic, Newton's third law of motion. Newton's third law of motion, Newton's third law of motion.
क्या होता है? एक सिंपल सा है कि हर एक्शन के अपोजिट एक रिएक्शन फोर्स होता ही है, उसमें कोई अंडरस्टूड है। जैसे हम डांट रहे हैं एज ए टीचर और हम समझे हमारे टीचर समाज का बहुत बढ़िया आदमी, सब लोग बड़े ध्यान से, लड़कवा मन में सोच रहा होगा मास्टर साहब अगर मौका आए तो तुम्हारा मुंह न तोड़ दें। जब ऐसा मन में नहीं आता तो नहीं आता, न्यूटन गलत थे फिर। अगर हम डांटें और सामने वाले के मन में ये ना आए तो न्यूटन वाज रॉन्ग, तो कौन सही माना जाएगा? तो लिखिए, according to Newton's third law of motion, according to Newton's third law of motion, to every action, to every action Newton's third law of motion, Newton's third law of motion, to every action there is a equal and opposite reaction. To every action there is a equal and opposite reaction. जैसे हम मान लें कि दो बॉडीज हैं, ये, ये बॉडी ए है और ये बॉडी बी है, ये ए है ये बी है, और दोनों टकराई, ये इससे टकराई ये इससे टकराई, तो यानी ये जितना फोर्स इस पे लगाएगी उतना ही ये इस पे फोर्स लगाएगी, ठीक है। तो अगर मैं मान लेता हूँ कि जो ए पर फोर्स लगा बी की वजह से वो इधर होगा और ए ने जो फोर्स लगाया वो इधर लगाया, इसका इंडिकेशन फोर्स का हम क्या दें? देखिए दो तरीके से टीचर बता सकता है। ए पर फोर्स लगा, किसने लगाया? बी पर, तो वो इसको एफ ए बी लिख सकता है, या वो लिख सकता है तो 90% ये होगा force on A due to B, ये लगा, और इसमें force on B due to A, तो force on A due to B कितना माना गया है? एफ ए बी, और force on B due to A क्या मानेंगे? F B A. और Newton थर्ड लॉ क्या कहता है कि एफ ए बी जो होता है वो एफ बी ए के इक्वल होता है लेकिन नेगेटिव होता है, इसको कहते हैं इक्वल और अपोजिट, ठीक है। ये Newton third law of motion है। देखिए जो न्यूटन सेकेंड लॉ आपने पढ़ा तो कहा जाता है सेकेंड लॉ ही रियल लॉ है, मतलब सेकेंड लॉ से फर्स्ट लॉ भी प्रूफ हो सकता है और सेकेंड लॉ से थर्ड लॉ भी प्रूफ हो सकता है, सेकेंड लॉ से, ठीक है। उसका रीजन है, देखो चाहे फर्स्ट लॉ हो उसमें भी कहा गया कि फोर्स अप्लाई नहीं करोगे तो वेलोसिटी चेंज नहीं होगी। <clears throat> थर्ड लॉ भी ये कहता है कि फोर्स जितना ए बी पर लगाएगा उतना बी ए पर लगाएगा, तो फोर्स का फॉर्मूला कौन देता है?
कौन सा लॉ फोर्स का फॉर्मूला देता है? सेकेंड लॉ। तो मजबूरी वहीं से तो निकलेगा ये लॉ। तो पहला हम करने जा रहे हैं first law is contain in the second law. पहली चीज हम प्रूव करने जा रहे हैं फर्स्ट लॉ, ये बता चुके हैं, is contained, is contained in second law. तो पहले ये बताना है कि सेकेंड लॉ में फर्स्ट लॉ कंटेन्ड है, कैसे? देखिए, by Newton second law of motion, proof कभी कोई आता प्रूफ करिए कि प्रूफ करिए सेकेंड लॉ से फर्स्ट लॉ, ये प्रूफ करिए, या आप लिख देंगे proof first law by second law, इस ब्रैकेट में लिख दीजिएगा proof first law by second law. क्यों सेकंड ये सही है या सेकंड ये सही है? हैं इधर वाला, तो सेकंड ये सही है या सेकंड ये सही है? सेकंड ये सही है, सेकंड ये सही नहीं है, इसका मतलब ही सेकंड होता है। रोमन नंबर में इसका मतलब ही सेकंड होता है, इसमें एनडी लगाने की जरूरत नहीं होती है। लेकिन हमने बहुत देखा रिपोर्ट कार्ड वगैरह में टीचर्स वही एनडी पर लगा देते हैं, दैट इज रॉन्ग। खैर देखिए, by second law of motion, second law of motion क्या होता है? एफ बराबर एम ए होता है। अगर मैं एफ को जीरो कर दूं, if F is equal to zero, तो यानी कि क्या सकते हैं, M A is equal to zero. अच्छा, एम और ए के बीच में साइन कौन सा है? मल्टीप्लाई का। दो चीज़ का मल्टीप्लाई जीरो कब होता है? या दोनों जीरो हो, तो इनमें से एम तो जीरो हो नहीं सकती है, तो यानी यहाँ पर कौन सा जीरो है? ए जीरो है। कहा जाता है कि ए निकालने के लिए एम उधर ट्रांसफर कर दिया, ट्रांसफर वांसफर नहीं किया जाता है, ठीक है। जैसे कहीं पर minus x is equal to two है तो कहते हैं माइनस उधर गया तो x is equal to minus two, ये माइनस उधर नहीं जाता है, माइनस से दोनों तरफ मल्टीप्लाई किया जाता है, ठीक है। तो यानी यहाँ a is equal to zero है, और ए क्या होता है? Rate of change of velocity is equal to zero है, यानी कि अगर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें तो delta v is equal to zero है। डेल्टा we बोले तो चेंज इन वेलोसिटी, और चेंज इन वेलोसिटी जीरो क्या बता रहा है कि वेलोसिटी चेंज नहीं हो रही है, यानी वो चीज़ कांस्टेंट है। इसका मतलब ये हुआ कि v is constant. First law यही तो कहता है कि if you not apply any force on the body then position of the body will not change. Position means if it is in rest then velocity will not change, it will remain in rest. If it is moving in a with a constant velocity then velocity will not change, it will remain the same. So this is first law, this is the first law.
ये पहले बता चुके हैं हम, ठीक, फिलहाल यहाँ नोट कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। Third law is contained in second law, मतलब सेकेंड लॉ की हेल्प से थर्ड लॉ प्रूव करिए। ब्रैकेट नीचेगा prove third law with the help of second law, prove third law by second law. देखिए थर्ड लॉ में क्या प्रूव करना है कि अगर ए और बी दो बॉडीज हैं, आपस में वो कोलिजन हो रहा है, तो एक दूसरे के ऊपर इक्वल एंड अपोजिट फोर्स लगाएँ, ये प्रूव करना है आपको। हमने मान लिया कि सपोज करिए ए और दो बॉडीज हैं, लिखिए let A and B are two bodies, A and B are two bodies and F A B is equal to force on A, force on A due to B, ये हमने एफ ए बी मान लिया। और एफ बी ए क्या होगा, force on B due to A. अब आप जानते हैं कि फोर्स क्या होता है, <clears throat> rate of change of momentum. अब देखिए ध्यान से, एज एफ ए बी बराबर, सावधान ध्यान समझिएगा, ये होगा rate of change of momentum. किसका मोमेंटम चेंज होगा? नहीं, यहाँ दो ऑब्जेक्ट है ना, ए और बी, तो ए का मोमेंटम, ये क्या मतलब है, मोमेंटम ए का चेंज होगा कि बी का चेंज होगा? क्यों?
फोर्स बी लगा रहे हैं।
हाँ, ए पे जो कि फोर्स लग रहा है तो मोमेंटम ए का चेंज होगा, यानी इसको हम कह सकते हैं delta P A by delta T ले सकते हैं। ये डेल्टा कहें या डी कहें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और जब एफ बी ए निकालेंगे तो क्या लिखेंगे, डेल्टा, एक एक स्टेप पकड़ते आइएगा, टफ नहीं है, समझने की कोशिश करिएगा, ठीक है। टोटल फोर्स सिस्टम में कितना काम कर रहा है, सिस्टम का मतलब जब ए और बी टकरा रहे होंगे तो ए बी पे फोर्स लगा रहा है और बी, तो total force on the system कितना है, total force on the system, on the system वो कितना है, F A B plus F B A. तो इसका मतलब इसको हम लिखेंगे <clears throat> तो आएगा delta P A by delta T plus delta P B by delta T. यहाँ तक पहुंचिए।
यानी कि <clears throat> आपने क्या लिखा, F A B plus F B A is equal to delta upon delta of P A plus P B upon delta T लिख सकते हैं ना, rate of change of momentum. आपने एक चीज़ पढ़ी है, law of conservation of momentum. अगर <clears throat> किसी बॉडी पे कोई एक्सटर्नल फोर्स एक्ट ना हो तो उसका rate of change of momentum क्या होता है, zero. If no external force, external force acts on the system, on the system, पहले इसको समझिएगा फिर हम बताते हैं, समझिएगा, पहले नोट कर लीजिएगा। Then अगर सिस्टम में कोई भी एक्सटर्नल फोर्स एक्ट नहीं कर रहा है, then delta P A plus P B upon delta T क्या होगा, जीरो होगा। यानी कि F A B plus F B A बराबर क्या होगा, जीरो। और इसको सॉल्व करोगे तो F A B is equal to minus F B A हो गया। This is the proof of third law with the help of second law. तो सेकेंड लॉ से ये थर्ड लॉ प्रूफ हो गया। तो इस तरीके से ये Newton second law of motion से फर्स्ट लॉ प्रूफ हुआ, Newton second law of motion से थर्ड लॉ प्रूफ हो गया। अक्सर पूछते हैं वो कि सेकेंड लॉ ही ये मेन लॉ है, मेन रियल लॉ है, और उसकी हेल्प से सेकेंड और थर्ड लॉ को प्रूफ करिए। अब बात करते हैं Conservation Of Linear Momentum. उसको पहले बोलना चाहिए था, अब चूंकि इसमें बाद में लिखा हुआ है, लिखिए conservation of linear momentum, conservation of linear momentum. नाम अगर मैं इस शब्द का मतलब करूं तो कंजर्व का मतलब जो चीज़ चेंज ना हो। तो ये कह रहे हैं कि अगर <clears throat> किसी भी सिस्टम में कोई एक्सटर्नल फोर्स एक्ट नहीं करेगा तो उस सिस्टम का linear momentum कांस्टेंट रहता है, चेंज नहीं होता है। तो लिखिए when no external force, when no external force acts on a system, when no external force are acts on a system of interacting particles, system of interacting particles. अब ये इंटरैक्टिंग पार्टिकल के बारे में भी बात कर रहे हैं। Interacting particles, the total linear momentum of the system remains constant. The total linear momentum of the system remains constant. <coughs> पहले तो ये हो क्या रहा है, conservation of, conservation of linear momentum. देखो पहले तो हम आपको एक्सटर्नल फोर्स को एक्सप्लेन कर देते हैं क्या लफड़ा है। दो बॉडीज हैं, मान लिया आप लंच टाइम हुआ स्कूल में, आप बड़ी तेज दौड़ रहे हैं और सामने से कोई ध्यान नहीं दिया, दो लोग लड़ गए, ठीक है, तो आपस में फोर्स एक्सचेंज हुआ। इस फोर्स को क्या कहते हैं? ये इंटरनल फोर्सेस हैं। ये क्या है? इंटरनल है। उनका नेट, नेट योग कितना होगा? जीरो। अभी हम देखिए थे F A B plus F B A बराबर जीरो। भाई लड़े <laughs> सॉरी ऐसा बोल दिया, काम खत्म। नहीं भी बोलते हैं सॉरी, जो ज़्यादा हेल्दी होगा वो गलती चाहे उसी को सामने वाले को थड़बड़ा देगा, वो एक अलग चीज़ है, ठीक है। लेकिन जिस समय वो दौड़ रहे हों, वो लड़े उससे पहले हमने बीच में लत्ती लगा दी ऐसे पर हड़बड़ा गिर गए, ये कौन सा फोर्स है? ये एक्सटर्नल फोर्स है। मान लिया दो बॉडीज हैं या एक दो बॉल हैं इस मेज पर, वो आपस में ऐसे मूव कर रही हैं और जाके टक्कर हो रही है, और टक्कर हो हम बीच में मेज को हिला दें, ये एक्सटर्नल फोर्स है, ठीक है। आगे बोला गया इंटरेक्टिंग पार्टिकल, दो पार्टिकल रखे हुए हैं, वो लड़ ही नहीं रहे हैं, जब इंटरेक्शन होगा, जब वो टक्कर होगी, तब फोर्स अप्लाई होगा ना, क्या करना है। तो इसको कहते हैं law of conservation of momentum. इसको जब सेंटर ऑफ मास पढ़ाया जाएगा तो वहाँ फिर इसको एक्सप्लेन किया जाएगा। अभी हम law of conservation of momentum prove करने जा रहे हैं with the help of Newton second law, फिर with the help of Newton third law, ठीक है। तो लिखिए conservation of linear momentum by Newton second law of motion, by Newton second law of motion, Newton's second law of motion. कैसे प्रूव करेंगे? हम यहाँ पर एन पार्टिकल्स लेके चल रहे हैं, उनके अपने अपने मासेस होंगे, अपनी अपनी वेलोसिटी होगी और उनका पूरा एक मोमेंटम होगा। फिर पूरे सिस्टम का मोमेंटम निकाल लेंगे, ठीक है। फिर हम कहेंगे देखिए इस पर कोई फोर्स एक्ट नहीं कर रहा है, तो rate of change of momentum zero हो जाएगा, अपने आप टोटल मोमेंटम कितना हो जाएगा, कंजर्व। तो लिखिए लेट, लेट एन पार्टिकल्स, मतलब नंबर ऑफ पार्टिकल्स कितने हैं, N, N particles of masses M one comma M two comma M three and so on up to M N, अब एन लिखा है तो एम एन भी लिख दो, are moving, are moving with the velocities, are moving with the velocities u1 comma u2 up to un. Then देखिए अब ये सिस्टम है ना पूरा, तो the linear momentum of the system, the linear momentum of the system, पूरे सिस्टम का हम निकालेंगे linear momentum, क्या होगा, M one U one plus M two U two up to so on plus M N U N, और इसको हमने क्या मान लिया, पी। नोट करिए, if F be the external force, if F be the external force, F, P बोला क्या हमने, if F be the external force acting on the system, ये एम वन यू वन है, एम वन एम टू लिखे पड़े हो, अच्छा गलती से, if F be the external force acting on the system, then by Newton's second law of motion, by Newton's second law of motion, F is equal to क्या होता है, delta P upon delta T, ये होता है ना। अब देखिए अगर F जीरो मान लिया जाए, if F is equal to zero, भाई आपका सेकेंड लॉ तो ये हो, हो गया, लेकिन हमको कंजर्वेशन मोमेंटम के लिए क्या करना पड़ेगा कि अगर कोई भी एक्सटर्नल फोर्स एक्ट नहीं कर रहा है तो सिस्टम का linear momentum कंजर्व रहेगा। तो अगर F को जीरो करेंगे यानी कि आप कह सकते हो कि delta P upon delta T zero है, यही कहोगे ना, तो रे-, यानी कि आप कहोगे डेल्टा P जीरो है, डेल्टा P मतलब चेंज इन P, और चेंज इन P जीरो मतलब क्या बताता है, चेंज इन P जीरो ये बताता है कि P इज कांस्टेंट, यानी कि M one U one plus M two U two up to M N U N का सम हमेशा क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। समझ में बात आई कि नहीं आई है? तो ये आपका linear, uh, conservation of momentum by Newton second law of motion की बात से किया गया, इसके बाद थर्ड लॉ से प्रूव किया जाएगा। ठीक है, नोट करिए।